Madhya Pradesh में गधों का अनूठा मेला लगा है। सतना ज़िले के चित्रकूट में मंदाकिनी तट पर लगे दो दिनी मेले का आज दूसरा दिन है। पहले दिन यहाँ करीब सवा करोड़ रुपए का कारोबार हुआ। यहाँ पहुँचे गधे और खच्चर अपने आप में खास हैं। इनके मालिकों ने कद काठी, रंग रूप और व्यवहार के आधार पर इनके नाम रखे हैं। कोई शाहरुख है तो कोई अच्छा है। किसी को सलमान कहते हैं तो किसी को कैटरीना। इस दौरान खरीदार उनका मुआयना कर रंग रूप और कद काठी के आधार पर मोल भाव करते हैं। इस मेले में यूपी और एमपी के पशुपालक अपने अपने गधों को बिक्री के लिए लेकर पहुँचते हैं। बताया जाता है कि यह मेला मंगलवार से शुरू हुआ है। इस मेले में लगभग 5000 गधे लाए गए हैं। पहले दिन यहाँ पर सवा करोड़ का कारोबार हुआ। यहाँ गधों की एंट्री फ़ीस तीन सौ रुपया है। यह ऑफिशियल मेला है, जिसके आयोजन के लिए शासन से आदेश जारी होता है। यहाँ दो दिन में लगभग तीन करोड़ रुपए का कारोबार होता है। गधों और खच्चरों की अच्छी कीमत वसूलने के लिए इनके मालिक इनका नाम फिल्मी सितारों के नाम पर रखते हैं। नाम के हिसाब से ही उनकी कीमत तय की जाती है। इस बार दो लाख रुपए की सबसे महँगी बोली सलमान की लगी तो वहीं शाहरुख नब्बे हज़ार रुपए में बिका। करिश्मा नाम की गधी बीस हज़ार में बिकी, जबकि शेफ बारह हज़ार में खरीदा गया। रणवीर चालीस हज़ार तो ऋतिक नाम का गधा सत्तर हज़ार रुपए में बिका। वज़न ज़्यादा ढोने की क्षमता वाले गधे का नाम रणवीर और ऋतिक रखा गया है। TIME8 Madhya Pradesh के लिए सतना से फिरोज बागी की रिपोर्ट।
मैं हूँ सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
Madhya Pradesh में गधों का अनूठा मेला लगा है। सतना ज़िले के चित्रकूट में मंदाकिनी तट पर लगे दो दिनी मेले का आज दूसरा दिन है। पहले दिन यहाँ करीब सवा करोड़ रुपए का कारोबार हुआ। यहाँ पहुँचे गधे और खच्चर अपने आप में खास हैं। इनके मालिकों ने कद काठी, रंग रूप और व्यवहार के आधार पर इनके नाम रखे हैं। कोई शाहरुख है तो कोई अच्छा है। किसी को सलमान कहते हैं तो किसी को कैटरीना। इस दौरान खरीदार उनका मुआयना कर रंग रूप और कद काठी के आधार पर मोल भाव करते हैं। इस मेले में यूपी और एमपी के पशुपालक अपने अपने गधों को बिक्री के लिए लेकर पहुँचते हैं। बताया जाता है कि यह मेला मंगलवार से शुरू हुआ है। इस मेले में लगभग 5000 गधे लाए गए हैं। पहले दिन यहाँ पर सवा करोड़ का कारोबार हुआ। यहाँ गधों की एंट्री फ़ीस तीन सौ रुपया है। यह ऑफिशियल मेला है, जिसके आयोजन के लिए शासन से आदेश जारी होता है।
यहाँ दो दिन में लगभग तीन करोड़ रुपए का कारोबार होता है। गधों और खच्चरों की अच्छी कीमत वसूलने के लिए इनके मालिक इनका नाम फिल्मी सितारों के नाम पर रखते हैं। नाम के हिसाब से ही उनकी कीमत तय की जाती है। इस बार दो लाख रुपए की सबसे महंगी बोली सलमान की लगी तो वहीं शाहरुख नब्बे हजार रुपए में बिका। करिश्मा नाम की गधी बीस हजार में बिकी, जबकि शेफ बारह हजार में खरीदा गया। रणवीर चालीस हजार तो ऋतिक नाम का गधा सत्तर हजार रुपए में बिका। वजन ज्यादा ढोने की क्षमता वाले गधे का नाम रणवीर और ऋतिक रखा गया है। TIME8 Madhya Pradesh के लिए सतना से फिरोज बागी की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
Madhya Pradesh में गधों का अनूठा मेला लगा है। सतना जिले के चित्रकूट में मंदाकिनी तट पर लगे दो दिनी मेले का आज दूसरा दिन है। पहले दिन यहां करीब सवा करोड़ रुपए का कारोबार हुआ। यहां पहुंचे गधे और खच्चर अपने आप में खास हैं। इनके मालिकों ने कद काठी, रंग रूप और व्यवहार के आधार पर इनके नाम रखे हैं। कोई शाहरुख है तो कोई अच्छा है। किसी को सलमान कहते हैं तो किसी को कैटरीना। इस दौरान खरीदार उनका मुआयना कर रंग रूप और कद काठी के आधार पर मोल भाव करते हैं। इस मेले में यूपी और MP के पशुपालक अपने अपने गधों को बिक्री के लिए लेकर पहुंचते हैं। बताया जाता है कि यह मेला मंगलवार से शुरू हुआ है। इस मेले में लगभग पांच हजार गधे लाए गए हैं। पहले दिन यहां पर सवा करोड़ का कारोबार हुआ। यहां गधों की एंट्री फीस तीन सौ रुपया है। यह ऑफिशियल मेला है जिसके आयोजन के लिए शासन से आदेश जारी होता है। यहां दो दिन में लगभग तीन करोड़ रुपए का कारोबार होता है। गधों और खच्चरों की अच्छी कीमत वसूलने के लिए इनके मालिक इनका नाम फिल्मी सितारों के नाम पर रखते हैं। नाम के हिसाब से ही उनकी कीमत तय की जाती है। इस बार दो लाख रुपए की सबसे महंगी बोली सलमान की लगी तो वहीं शाहरुख नब्बे हजार रुपए में बिका। करिश्मा नाम की गधी बीस हजार में बिकी, जबकि शेफ बारह हजार में खरीदा गया। रणवीर चालीस हजार तो ऋतिक नाम का गधा सत्तर हजार रुपए में बिका। वजन ज्यादा ढोने की क्षमता वाले गधे का नाम रणवीर और ऋतिक रखा गया है। TIME8 Madhya Pradesh के लिए सतना से फिरोज बागी की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।